इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठोनों ने इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत-बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों, हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्ण समर्प्रभाव से, नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी, लेकिन इतनी पवित्र बात, पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात, हम अपने प्रयासों के बावजूद, कुछ किसानों को समझान नहीं पाए, भले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था, लेकिन फिर भी, ये हमारे लिए महत्पूर्पूर्थ था, कृष्वी अर्थसास्त्रियों ने, वैज्याकिनिकों ने, प्रगति शिल किसानों ने भी, उन्हे कृशी कानूनों के महत्पूर्पूर्पूर्प्रयास भी किया, हम पूरी विनम्रता से, खूले मन से उन्हे समझाते रहें, अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशह माननीय सर्वोच नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से एक शमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को कि वापस लेने का रिपील करने का निर्णय लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे हैं समस्त सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानुनों को रिपील करने की संविधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुवात करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को धान में रखकर क्रॉप पैटर्न को बैज्यानिक तरीके से बदलने के लिए मस्पी को मस्पी को और अधिक प्रभावी और पारदर से बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को धान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंद्र सरकार राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे कृष्य वज्यानिक होंगे कृष्य अर्थसास्री होंगे साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूँगा देही शिवावर मोहे इह सुब कर्मन ते कभून तरों हे देवी मुझे ये वर दिजिए कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटूँ जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूं देश के लिए कर रहा हूं आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं कि अब और ज्यादा मेहनत करूंगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार कर दो